सर्दियों के मौसम में मार्केट में मूली बहुत अच्छी मिलती है। वैसे तो आपने मूली के बहुत सारे अचार बनाए होंगे, पराठे बनाए होंगे, लेकिन आज मैं आपको मूली से बिल्कुल अलग तरीके का नाश्ता बनाना बताऊँगी। तो सबसे पहले welcome back to my channel और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल नए तरीके का नाश्ता। नाश्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है दो मूली। मूली को अच्छी तरह से धुलने के बाद हम इसके छिलके को हटा देंगे, लेकिन हम मूली की पत्तियों को फेंकेंगे नहीं, बल्कि इसका भी इस्तेमाल हम अपनी रेसिपी में करेंगे। अब हमने मूली को दो हिस्सों में कट कर लिया और कद्दूकस की हेल्प से उसे कद्दूकस कर लिया। अगर आप मूली को कद्दूकस नहीं करना चाहते तो आप इसे मिक्सी के जार में हल्का सा दरदरा पीस सकते हैं। अब हम एक बाउल लेंगे और उसके अंदर डालेंगे ग्रेट किया हुआ मूली। यहाँ पर हम ग्रेट किए हुए मूली के पानी को नहीं निकालेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे एक कप आटा, एक कप बेसन और आधा कप सूजी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बिल्कुल बारीक कटा हुआ एक प्याज। प्याज को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ आलू। आलू को ग्रेट करने के बाद हमने इसे पानी में भिगो दिया था, जिससे कि आलू काला न पड़े। आलू डालने से ये नाश्ता बिल्कुल क्रिस्पी बनेगा। आलू को हमने पानी से निकाल लिया और इसे भी बाउल के अंदर डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच खट्टा दही। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप नींबू भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम हथेली पर क्रश करके डालेंगे, इससे इसकी खुशबू अच्छी आएगी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च, एक चौथाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे मूली की पत्तियों को बिल्कुल बारीक कट करके। मूली की पत्तियों को कट करके डालने से नाश्ते का फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। और अब इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि मूली में पहले से पानी होता है। और अब हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इस बैटर को न तो हम ज़्यादा गाढ़ा तैयार करेंगे और ना ही पतला। और अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। 10 मिनट बाद हमारा बैटर रेडी हो चुका है और अब इसे मैं आपको दो तरीके से बनाना बताऊंगी। गैस के ऊपर हमने रखा कढ़ाई और उसमें डाला ऑयल।
तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसकी हम छोटी-छोटी बड़ियाँ तोड़ लेंगे। अगर आप इस नाश्ते को डीप फ्राई नहीं करना चाहते तो आप जाली के ऊपर इसे स्टीम भी कर सकते हैं। नाश्ते को दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन सेक लेंगे। ये नाश्ता बिल्कुल क्रिस्पी बनता है और एक बार इसे आप बनाएंगे तो बार-बार बनाकर खाने का मन होगा।
यहाँ पर ये नाश्ता दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अच्छी तरह से सिक चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
दूसरा तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ। पैन में डालिए एक चम्मच ऑयल और उसमें डालिए दो चम्मच बैटर। बैटर को डालने के बाद आप इसे स्पून की हेल्प से अच्छी तरह से फैला दीजिए। और यहाँ पर हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और धीमी आंच पर दोनों तरफ अच्छी तरह से इसे सेक लेंगे। इस नाश्ते को आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। और ये नाश्ता दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिक चुका है। और अब मैं आपको नाश्ते को सर्व करके भी दिखा देती हूँ। आप इस नाश्ते को मीठी चटनी के साथ या फिर धनिए की हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। ये बिल्कुल नए तरीके का और टेस्टी नाश्ता है। एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा, घर में सबको बेहद पसंद आएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बना है।
तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।